प्रश्न बारह, नीचे दिए गए चित्र में ए बी तथा सी डी दो समानांतर रेखाओं के बीच पी कोई बिंदु है। यदि कोण ए बी पी बराबर तीस डिग्री तथा कोण सी डी पी बराबर पैंतालीस डिग्री तो कोण डी पी बी की माप बताएं। तो प्रश्न बारह का पहले चित्र बना लेते हैं। तो ये दोनों समानांतर रेखाएं हैं, तो एक है ए बी और एक है सी डी। तो ए बी सी डी क्या है, दो समानांतर रेखाएं हैं के बीच पी कोई बिंदु है, के बीच में यहाँ पे मान लीजिए पी है, पी कोई बिंदु है, तो पी से डी मिला हुआ है, पी से डी और पी से बी, इस तरह से। अब कह रहा है कोण A B P, A B P ये वाला कोण कितना दिया हुआ है, तीस डिग्री, ये कोण है तीस डिग्री। कोण C D P, C D P यानी ये कोण दिया हुआ है पैंतालीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री। तो कोण D P B, D P B यानी ये कोण हमसे पूछ रहा है, ठीक है, ये कोण हमसे पूछ रहा है। तो पहले क्या करेंगे, तो पहले P से P से एक रेखा खींचेंगे जो कि पी क्यू होगा और ए बी के समानांतर होगा, ठीक है। यहाँ से एक रेखा खींचेंगे, देखिए इस तरह से, इस तरह से एक रेखा खींचेंगे, इसका नाम देंगे, यहाँ पे तो P लिखा हुआ है, बस यहाँ पे Q लिख देंगे। तो ये खुद से रचना करना है, पी क्यू एक रेखा खींचना है जो कि ए बी के समानांतर हो, ठीक है। तो सी डी समानांतर है ए बी के और ए बी के समानांतर पी क्यू रेखा खींचना है, तो पी क्यू सी डी के भी समानांतर हो जाएगा। तो पहले यहाँ पे लिखेंगे रचना में, P से पी क्यू, पी से पी क्यू समानांतर, तो समानांतर का इस तरह से संकेत दे यहाँ पे देंगे। तो पी क्यू समानांतर ए बी खींचें, तो P से पी क्यू समानांतर ए बी खींचें, तो P से पी क्यू समानांतर किसके खींचना है, ए बी के, ठीक है। तो लिखेंगे अब पी क्यू समानांतर, पी क्यू समानांतर ए बी और पी क्यू समानांतर ए बी और ए बी समानांतर है किसके, ए बी समानांतर है सी डी के, ठीक है। ये दिया हुआ है प्रश्न में, ए बी समानांतर है सी डी के। तो लिखेंगे अतः जब पी क्यू समानांतर है ए बी के और ए बी किसके समानांतर है, सी डी के। देखिए पी क्यू समानांतर है ए बी के और ए बी समानांतर है सी डी के, तो पी क्यू भी सी डी के समानांतर होगा। तो लिखेंगे अतः पी क्यू समानांतर सी डी, यानी ये तीनों रेखा आपस में समानांतर हो गया, क्योंकि जब पी क्यू ए बी के समानांतर है और ए बी सी डी के समानांतर है तो पी क्यू भी सी डी के समानांतर होगा। तो इस तरह से पहले लिख लेंगे। अब चित्र में थोड़ा समझते हैं। तो पी क्यू समानांतर है सी डी के, ठीक है, ये तो पता चल गया है। अब देखिए सी डी और पी क्यू समानांतर है और एक तिर्यक रेखा इसको प्रतिच्छेद कर रहा है दोनों को। ये देखिए पी डी जो है एक तिर्यक छेदी रेखा है जो दोनों को प्रतिच्छेद कर रहा है, डी पे और पी पे। तो एकांतर कोण बराबर होगा, यानी ये 45 होगा तो ये भी 45 होगा। देखिए ये 45 होगा तो ये भी 45 डिग्री होगा, ठीक है, क्योंकि पी क्यू और सी डी समानांतर है और एकांतर कोण से पी क्यू और सी डी समानांतर है और एक तिर्यक रेखा इसको, तो जब दो समानांतर रेखाओं को एक तिर्यक छेदी रेखा प्रतिच्छेद करे तो एकांतर कोण बराबर होता है, यानी ये 45 डिग्री होगा तो ये भी 45 होगा।
ठीक है, क्योंकि ये कोण और ये कोण क्या होगा, एकांतर कोण यानी बराबर। अब इस तरफ देखिए पी क्यू समानांतर है ए बी के, ठीक है, पी क्यू समानांतर है ए बी के और एक तिर्यक छेदी रेखा इन दोनों को प्रतिच्छेद कर रहा है, तो इसमें भी एकांतर कोण बराबर होगा। तो जब ये तीस है तो ये भी तीस होगा, ठीक है, ये देखिए ये भी तीस होगा यहाँ से यहाँ तक, तो ये तीस डिग्री हो गया और इधर से पैंतालीस डिग्री, यानी डी पी क्यू कितना हो गया पैंतालीस डिग्री और बी पी क्यू ये हो गया तीस डिग्री। तो प्रश्न में पूछ रहा था कि कोण डी पी बी की माप बताएं, तो डी पी बी यानी दोनों कोण को जोड़ देंगे तो पैंतालीस तीस पचहत्तर डिग्री, तो इसका उत्तर आ जाएगा पचहत्तर डिग्री। कोण डी पी बी बराबर पचहत्तर डिग्री। तो लिखेंगे कोण C D P, C D P बराबर बराबर कोण D P Q, D P Q बराबर पैंतालीस डिग्री, ठीक है। सी डी पी यानी ये पैंतालीस डिग्री है, तो कोण डी पी क्यू ये बराबर होगा ये दोनों एकांतर कोण से, तो यहाँ पे लिख देंगे एकांतर कोण, एकांतर कोण, ठीक है, और कॉमा देंगे यहाँ पे, कोण A B P, A B P बराबर कोण, देखिए कोण ए बी पी यानी ये कोण, ठीक है, किसके बराबर होगा तो बी पी क्यू के, बी पी क्यू यानी ये कोण, ठीक है, देखिए दोनों तीस तीस डिग्री एकांतर कोण, तो लिखेंगे बी पी क्यू बराबर कितना तीस डिग्री, तो ये भी एकांतर कोण, तो इसको इस तरह बस इसके सामने कर देंगे, यानी दोनों क्या है एकांतर कोण से दोनों कोण बराबर होगा, ठीक है, सी डी पी बराबर होगा डी पी क्यू के और कोण ए बी पी बराबर होगा कोण बी पी क्यू। तो प्रश्न में क्या पूछ रहा है, कोण D P B, D P B बराबर, तो देखिए डी पी बी यानी ये पूरा कोण, ये पूरा यहाँ पे आ गया जो डी पी बी यानी ये पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। तो ये ये कोण में ये कोण भी आ गया और ये कोण भी आ गया, दोनों कोण आ गया, तो लिख देंगे बराबर कोण डी पी क्यू जोड़ कोण बी पी क्यू, यानी दोनों कोण आ गया, डी पी क्यू और बी पी क्यू दोनों कोण। तो डी पी क्यू कितना है, डी पी क्यू अभी निकाले हैं पैंतालीस डिग्री और बी पी क्यू तीस डिग्री, तो कितना हो गया पैंतालीस जोड़ तीस यानी पचहत्तर डिग्री। इसका उत्तर आ चुका है कितना, पचहत्तर डिग्री। तो इस तरह इसको हल करेंगे।